Hello everyone, good morning all of you. आप सभी लोगों का हमारे official YouTube channel Nishant G S research centre में स्वागत है। डियर स्टूडेंट्स, हम लोग यहाँ पे straight line के जितने भी फार्मूले हैं उन सभी फार्मूलों को हम लोग कवर कर रहे हैं। तो आज एक छोटा सा टॉपिक है, रेखा का अंतःखंड रूप। तो आइए हम लोग इसे समझते हैं कि रेखा का अंतःखंड रूप क्या होता है। <clears throat> देखिए, पहले तो मैं आपको कोऑर्डिनेट एक्सिस आपको दिखाता हूँ। यह जो है एक्स और Y axis के साथ एक लाइन पास हुई है। ये कोई लाइन है, गिवन लाइन है। ये जो डिस्टेंस आपको दिख रहा है ए है और ये डिस्टेंस आपका क्या है, बी है। तो इस पॉइंट्स का कोऑर्डिनेट्स क्या हो जाएगा, ए कामा जीरो हो जाएगा और इसका जीरो कामा बी हो जाएगा। तो अगर कोई सरल रेखा इस फॉर्म में है, x by A plus y by B equal to one, इस प्रकार से है, तो यही होता है किसी रेखा का या किसी सरल रेखा का अंतःखंड रूप। यहाँ जो ए होता है, ए यक्स अक्ष के साथ, यक्स अक्ष के साथ कटा अंतःखंड होता है, अंतः अंतःखंड बराबर क्या होता है, ए होता है। और y अक्ष, y अक्ष के साथ, y अक्ष के साथ कटा अंतःखंड, अंतःखंड ये क्या होता है, b होता है। तो x अक्ष के साथ कटा अंतःखंड आपको यहाँ पर a दिख रहा है और y अक्ष के साथ कटा अंतःखंड क्या दिख रहा है, b दिख रहा है। क्लियर है। अब हम लोग इसको जो है कैसे इस फॉर्म में हम लोग कोई straight line का इक्वेशन हो तो उसे हम लोग कैसे इस फॉर्म में चेंज करते हैं। क्लियर है। तो फॉर एग्जांपल मैं आपको दिखाता हूँ कि कैसे इसको चेंज हम लोग कर सकते हैं। ठीक है, जैसे मान लीजिए कि एक इक्वेशन मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, जैसे two x plus three y equal to ten दिया है। ये कोई सामान्य समीकरण है सरल रेखा का। हमें जो है इस समीकरण को इस फॉर्म में चेंज करना है। तो हम लोग देख रहे हैं दाहिने तरफ क्या आपको लाना है, वन लाना है। तो वन के लिए आप जो है इसे क्या करेंगे, दोनों तरफ दस से भाग कर देंगे। तो दोनों तरफ जैसे दस से भाग करेंगे तो आपका कुछ इक्वेशन इस प्रकार से हो जाएगा। ठीक है, और इधर टेन बाई टेन मिलके क्या मिलेगा, वन मिलेगा। टेन बाई टेन वन हो जाएगा। तो आप इसे ऐसे लिख सकते हैं, ये जो ऊपर का टू दिख रहा है यहाँ नीचे आ जाएगा, सॉरी यहाँ पर टू आ जाएगा, प्लस इसको आप लिख सकते हैं y upon ten by three equal to one. इसे आप ऐसे काट भी सकते हैं, x by five plus y पे कितना हो गया ten by three equal to one. तो अगर कोई straight line है तो उसे आप जो है, जो उसका अचर पद होता है उसे आप दाहिने तरफ करके और उसी से सभी पदों में क्या कर दीजिएगा, डिवाइड कर दीजिएगा, तो आपका जो सरल रेखा होता है इस फॉर्म में बदल जाएगा अंतःखंड रूप में। तो यही आपको बताना था कि सरल रेखा का अंतःखंड रूप क्या होता है। तो इस प्रकार से आप किसी सरल रेखा को अंतःखंड रूप में चेंज कर लेंगे। ये वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिखिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद।